नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम वॉरियर में। तो आज से हम hindi vyakaran की क्लासेस शुरू करने वाले हैं और आज से ही आपकी डेली बेसिस पे क्लासेस ली जाएगी हिमाचल प्रदेश police constable के लिए। और ये क्लास सभी एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल रहेगी, जैसे आप क्लर्क का पेपर देते हो या फॉरेस्ट गार्ड का या जो भी हिमाचल प्रदेश की प्रतियोगी परीक्षाएँ होती है उसके लिए क्लासेस काफ़ी फ़ायदेमंद रहने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं hindi grammar को। तो सबसे पहले आपको पता होगा कि वर्ण रचना के बारे में हम बात करते हैं कि मुख से निकलने वाली प्रत्येक सार्थक ध्वनि को हम वर्ण कहते हैं। अब सार्थक का मतलब यहाँ पर होता है जिसका कोई एक निश्चित अर्थ होता है, उसे कहते हैं सार्थक। इसलिए ध्वनि को अभिव्यक्ति की न्यूनतम इकाई माना जाता है या लघुत्तम वाक ध्वनि को वर्ण कहा जाता है। अब आपको पता होगा कि वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। तो मूल संख्या कितनी है वर्णों की? तो मूल संख्या है वर्णों की चौतालीस। अगर आपसे पूछा जाए कि कुल संख्या कितनी है वर्णमाला में वर्णों की, अगर कुल संख्या पूछ ली जाए तो आपका आंसर होगा 52। अब देखिए मूल संख्या 44 है और कुल संख्या 52 कैसे है ये मैं आपको आगे वीडियो में बता दूंगा। तो अभी हम पढ़ते हैं कि इसका वर्गीकरण तीन रूप में हुआ है। पहला उच्चारण स्थान पे, वायु संवेग के आधार पर और तीसरा जो अंतर है वो है तारतम्य के आधार पर। आज सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं उच्चारण स्थान के आधार पर। अब आपको पता है वर्णों का उच्चारण स्थान के आधार पर दो प्रकार हैं, एक तो स्वर और एक व्यंजन। अब स्वर क्या होते हैं और व्यंजन क्या होते हैं इसके बारे में आपको पता होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा बहुत बता देता हूँ। स्वर जिन वर्णों का स्वतंत्र अस्तित्व होता है, जिन्हें बोलने के लिए किसी की आवश्यकता नहीं होती, उसे कहते हैं स्वर। जिनके उच्चारण में कम समय लगता है और इन्हें मात्रा भी कहा जाता है। इनकी संख्या 11 होती है। देखिए स्वर कौन-कौन से होते हैं, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ये हमारे स्वर होते हैं जिन्हें स्वतंत्र अस्तित्व में बोला जा सकता है। लेकिन व्यंजन के साथ ऐसा नहीं होता। व्यंजन को बोलने के लिए हमें स्वर की आवश्यकता होती है, तो स्वर की सहायता से बोले जाते हैं। आपने सीधा याद रखना है कि जो वर्ण किसी की सहायता से बोले जाते हैं उसे कहते हैं व्यंजन, और जो बिना किसी की सहायता से बोले जाते हैं वो होते हैं स्वर। तो स्वर के भेद हमारे पास तीन प्रकार के हैं। सबसे पहला ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, संयुक्त स्वर और प्लुत स्वर। अब बहुत सी किताबों में आपको यहाँ पर सिर्फ तीन ही भेद देखने को मिलेंगे, आपको संयुक्त स्वर यहाँ पर देखने को नहीं मिलता, क्योंकि बहुत सी किताबों में संयुक्त स्वर और दीर्घ स्वर को एक ही माना गया है, लेकिन ये एक नहीं है। तो एग्जाम में आपसे कभी भी पूछा जाए कि स्वर वर्ण के भेद कितने हैं, तो आपने चार बताना है। पहला ह्रस्व। अब ह्रस्व में किसे किसे सम्मिलित किया जा सकता है? ह्रस्व में हम सम्मिलित उसे करेंगे जिसे बोलने में बहुत ही कम समय लगता है। तो बहुत कम समय लगता है तो वो कौन-कौन से होंगे? तो वो होंगे आपके पास अ, छोटी ई, छोटा उ और री, ये आपके पास क्या आएंगे, ये है आपके ह्रस्व, या फिर इन्हें एक मात्रिक स्वर भी कहते हैं। इन्हें बोलने में कम समय लगता है। अब बात करते हैं दीर्घ, इसका मतलब क्या है? दीर्घ स्वर वे होते हैं जिन्हें बोलने में ह्रस्व से दो गुना समय लगता है, या इसे द्विमात्रिक स्वर भी कहते हैं। अब अक्सर एग्जाम में ऐसा नहीं पूछा जाएगा कि दीर्घ स्वर कौन-कौन से हैं, आपसे ऐसा भी पूछा जा सकता है कि द्विमात्रिक स्वर कौन-कौन से हैं, तो आप बता दोगे तो द्विमात्रिक जिन्हें बोलने में ह्रस्व से दुगना समय लगता है, जैसे यहाँ पर आ आ जाएगा, आ, बड़ी ई और बड़ा ऊ, तो ये हमारे पास तीन हैं जिन्हें कहते हैं दीर्घ स्वर। इनकी मूल संख्या, दीर्घ स्वर की मूल संख्या हमारे पास तीन है। अब बात करते अब हम बात करते हैं संयुक्त स्वर के बारे में। सबसे पहले हम संयुक्त स्वर का अर्थ जानेंगे। संयुक्त स्वर का मतलब होता है वे स्वर जो दो स्वर की सहायता से बनते हैं। जैसे यहाँ पर आपके पास आ जाएगा, जैसे ए, आई, ओ, औ, ये क्या है आपके, ये आपके संयुक्त स्वर हैं। ये संयुक्त है क्योंकि यहाँ पर इनका निर्माण दो स्वरों से इनका निर्माण हुआ है। जैसे ए आप देखोगे, ए का जो निर्माण हुआ है वो हुआ है अ या आ के साथ योग करके, ई या ई के साथ योग करके इसका निर्माण हुआ है, तो इसीलिए इसे संयुक्त स्वर कहते हैं। अब बहुत सी पुस्तक में आपको यहाँ पर इसे दीर्घ स्वर में ही सम्मिलित किया जाता है, लेकिन आपने अगर परीक्षा में पूछा जाएगा कि स्वर वर्ण के भेद कितने हैं तो आपने चार बताना है, अपने संयुक्त स्वर को भी इंक्लूड करना है। तो अब बात करते हैं जो हमारे पास नेक्स्ट है वो है प्लुत स्वर। अब प्लुत स्वर का मतलब होता है जिन्हें बोलने में ह्रस्व स्वर से तीन गुना ज्यादा समय लगे, जैसे कि ओम, जैसे ओम हो गया या फिर हो गया हे राम, तो इसे कहते हैं प्लुत स्वर। अब बात करते हैं व्यंजन की। अब देखिए व्यंजन, जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों की सहायता से किया जाता हो या जिन ध्वनियों के उच्चारण के समय हवा रुकावट के साथ मुंह से बाहर निकलती हो, वे व्यंजन कहलाते हैं। अब व्यंजन, एक क्वेश्चन यहां से भी पूछा जाता है व्यंजन के संदर्भ में कि व्यंजन की मूल संख्या बताइए या फिर व्यंजन की कुल संख्या कितनी है। अब व्यंजन की मूल संख्या तो सभी को पता होगी कि व्यंजन की मूल संख्या तैंतीस है, लेकिन व्यंजन की कुल संख्या उनतालीस है, ये ज्यादातर बच्चों को पता नहीं होता। अब देखिए व्यंजन की जो मूल संख्या वो यहाँ तक है, ये व्यंजन की मूल संख्या है, जो रेड लाइन से अंडरलाइन किया हुआ है वो व्यंजन की मूल संख्या है। लेकिन कुल संख्या की बात की जाए तो इसमें क्ष, त्र, ज्ञ और श्र को भी इंक्लूड किया जाता है, तो इसे भी इंक्लूड किया जाएगा और यहाँ पर ड और ढ को भी इंक्लूड किया जाता है।
अब व्यंजन का हम यहाँ पर भेद करेंगे उच्चारण के अनुसार। उच्चारण के अनुसार इसके कितने प्रकार है? तो सबसे पहले बात करेंगे कंठय की, जिसे हम गले से बोलते हैं। तो जिन व्यंजन को गले से बोला जाता है तो उसे कंठय व्यंजन कहते हैं। जैसे यहाँ पर है क, ख, ग, घ और अंग। देखिए, इन्हें बोलने के लिए या इनका उच्चारण हम गले से करते हैं। तालव्य या फिर इसे तालु कहते हैं। तो च, छ, ज, झ, य और य, श, ये तालु से होता है और मूर्धन्य से, तालु के मुर्दा वाले भाग से। तो आप देखोगे या फिर आप ऐसा भी कह सकते हो जहां पर हमें जीभ को थोड़ा सा मोड़ना पड़ता है, पीछे की ओर मोड़ना पड़ता है, जैसे ट, ठ, ड, ण, ण, ड, ढ, श। तो ये हमारे तालु के मुर्दा वाले भाग से बोले जाते हैं, जिसे हम मूर्धन्य कहते हैं। अब दंत, जिनका उच्चारण दांत की सहायता से किया जाता है, जैसे त, थ, द, ध, न। अब देखिए, परीक्षा में जब ये पूछा जाता है तो आप खुद प्रैक्टिकल करके इसे देख सकते हैं। जैसे अगर आपको मान लीजिए यहाँ पर दिया गया है त दिया गया है और यहाँ पर पूछा गया है कि ये किसकी सहायता से बोला जाता है, क्या कंठ की सहायता से बोला जाता है या तालव्य की सहायता से या फिर मूर्धन्य की सहायता से या दंत के सहायता से। तो आप देखोगे जब आप त को बोलोगे तो जो हमारी जीभ वो स्पर्श करती है दांतों को, तो ये दांतों की सहायता से बोले जाते हैं, जैसे त, थ, द, ध और न। अब दंतमूल से जिसे वत्सर्य कहते हैं, तो ये है हमारे पास स, ज, र, ल, तो इसे हम कहते हैं दंतमूल की सहायता से। ओष्ठ्य, जिसमें दोनों होठों से हमें इनका उच्चारण करना होता है, जैसे प, फ, ब, भ, म। अब बात करते हैं दंतोष्ठ, निचले होंठ और ऊपर के दांतों से जिनका हम उच्चारण करते हैं, जैसे ब और फ। अब स्वे स्वरयंत्र से जिसका उच्चारण होता है वो है ह। तो इसे आपने देख लेना है कि किस व्यंजन का उच्चारण कहाँ से होता है, क्योंकि अक्सर एग्जाम में एक आधा क्वेश्चन इस तरह का देखने को मिलता है। अब यहाँ पर हम प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों के भेद के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्वरतंत्री में कंपन के आधार पर अघोष और सघोष। आपने इसमें सिर्फ इतना सा याद रखना है कि अघोष क्या होता है, जिनका उच्चारण बिना कंपन के हो, जिनका उच्चारण बिना कंपन के हो उन्हें अघोष कहते हैं। जैसे क, ख, च, छ, ट, ठ, त, थ, प, फ। देखो इनके जब उच्चारण करते हैं तो गले में कंपन नहीं होती। या फिर इसे आप याद ऐसे रख सकते हो जैसे जो हमारे पास व्यंजन है उसमें जो वर्णों के प्रथम और द्वितीय व्यंजन, ये आपके क्या है, प्रथम और द्वितीय व्यंजन आपके अघोष हैं, अघोष व्यंजन। अब यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूं, तो जैसे ये है, ये आपके पास व्यंजन दिए गए हैं। अब देखिए ये व्यंजन है तो यहाँ पर कहा गया है कि प्रथम और द्वितीय हमारे अघोष है और बाकी जो बचते हैं वो सभी सघोष है। अघोष का मतलब मैंने आपको बताया कि जिनके उच्चारण के समय गले से कंपन नहीं होती है उसे कहते हैं अघोष। तो क, ख, च, छ, ट, ठ, त, थ और प, फ, ये हमारे कैसे व्यंजन है? ये अघोष व्यंजन है जिनके उच्चारण के समय गले से कंपन नहीं होती। अब बात करते हैं सघोष व्यंजनों की। सघोष व्यंजन वे व्यंजन होते हैं जिनके उच्चारण के समय गले में कंपन होती है। तो वो होते हैं हमारे जो वर्ण है उसका तृतीय, चतुर्थ और पंचम। तो तीसरा, चौथा, पांचवा हमारे अघोष में, सघोष में आते हैं। तो जैसे आप यहाँ देखोगे सघोष, जिनके उच्चारण के समय कंपन होता है, गले में कंपन होता है, बस आपने इतना याद रखना है। तो ये हमारे पास आएंगे वर्णों के तृतीय, चतुर्थ और पंचम व्यंजन। तो आपने इसे याद कर लेना है। तो आपने इसे याद कर लेना है कि क, ख, ग, ग, अंग, फिर च, छ, ज, झ, य। तो इसे आप याद करोगे तो आपको ये सभी याद रखने में आसानी होगी कि कौन सघोष है कौन अघोष है, क्योंकि वर्णों के पहले और दूसरे को छोड़कर बाकी सभी सघोष आते हैं जिनके उच्चारण के समय कंपन होती है, और पहले और दूसरा हमारा अघोष है जिनके उच्चारण के समय कंपन नहीं होती है। तो अब नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर श्वास की मात्रा के आधार पर। अब देखिए अल्प प्राण और महाप्राण, क्योंकि इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे मान लीजिए आपसे पूछा जाएगा कि ग है, ये क्या है, ये अल्प प्राण है या महाप्राण है, तो ये आप कैसे इसका उत्तर पता कर पाओगे, तो आप यहाँ पढ़िए। तो यहाँ हम देखेंगे, सबसे पहले बात करते हैं अल्प प्राण की। जिन ध्वनियों के उच्चारण में जो श्वास है या वायु है की मात्रा कम होती है उसे अल्प प्राण कहते हैं। अब देखिए आप अगर इसे याद करते रहोगे तो आप काफी कंफ्यूज हो जाओगे। तो आपने सिर्फ यहां से याद रखना है कि वर्णों के प्रथम, तृतीय और पंचम अल्प प्राण, मतलब जिनको बोलने में हमें कम ऑक्सीजन या फिर कम वायु की जरूरत होती है उन्हें कहते हैं अल्प प्राण। तो ये होते हैं वर्णों के प्रथम, तृतीय और पंचम। तो मैंने आपको कहा था कि इसे आपने याद कर लेना है। तो देखिए प्रथम, तो आप देखोगे प्रथम, तृतीय और पंचम ये हमारे अल्प प्राण होते हैं जिन्हें बोलने में कम वायु की आवश्यकता होती है। तो जैसे मैंने आपसे पूछा था कि ग क्या है, तो ग हमारा होगा अल्प प्राण। तो वैसे ही बात की जाए तो ऐसे ही अगर बात की जाए यहां पर महाप्राण की, महाप्राण की जिन ध्वनियों के उच्चारण में वायु की मात्रा अधिक होती है उसे महाप्राण कहते हैं। तो ये वर्णों के द्वितीय और चतुर्थ होते हैं। तो आप यहां देखोगे वर्णों के द्वितीय और चतुर्थ कहां पर है, तो ये वर्णों के होते हैं द्वितीय और चतुर्थ, दूसरे और चौथे आपके क्या आते हैं महाप्राण में, जिनको बोलने में वायु की ज्यादा आवश्यकता होती है।
तो ये आज की वीडियो थी। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि ये टॉपिक उतना इंपॉर्टेंट नहीं लगता, लेकिन यहाँ से भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे आपसे पूछा जाएगा कि जो स्वर है उसके कितने भेद होते हैं, या फिर ह्रस्व स्वर में किसे सम्मिलित किया जाता है, दीर्घ स्वर में किसे सम्मिलित किया जाता है, संयुक्त स्वर में किसे सम्मिलित किया जाता है, महाप्राण अल्प प्राण के बारे में पूछा जाता है, और जैसे कि मैंने जो आपको बताया मूल संख्या कितनी है, व्यंजन की कुल संख्या कितनी है, तो इस तरह के क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम में। और अगर आपको कोई टॉपिक यहाँ से समझ नहीं आया होगा तो आपने मुझे कमेंट में ज़रूर बताना है, और अगर कोई गलत चीज़ बताई गई है तो उसे भी आपने करेक्टिफाई करना है और मुझे बताना है आपने कि ये आपने गलत करवाया है, तो मैं उसे ठीक कर दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।